तो कैसे हैं आप सभी लोग एक बार फिर से वलकम आपका मेरे यूटूब चैनल स्टेडी वित योगेस में हम लोग हिंदी का सेशन देख रहे हैं और हिंदी के सेशन में बहुत जल्दी आपकी हिंदी में कम्प्रीट करने जा रहा हूं तो आज भी हमारे दो टॉपिक कम्प्रीट हो जाएंगे जो आपके सलेवेस में प्रॉपरली दिये हैं एक उसने वचन दिया है दूसरा उसने पूरुज दिया है यानि दो टॉपिक हम लोग कम्प्रीट कर लेंगे तो एक जो सेक्षन है आपका हिंदी का वो बहुत हद तक हमारा धीरे देरे कम्प्रीट होने जा रहा है और मैंने आप लोग से प्रॉमिस किया कि 15 जुलाई से पहले पहले हिंदी, पॉलिटी, एकोनोमी और इंडियन जियोग्राफिक का जो पॉर्षन है तो हम लोग इसकी सुरुवात करते हैं और इससे क्वेशन क्या पूछेगा मैं आपको वैसी ही बता दूगा कि कहां कहां पे आपको इसको फोकस करना है तो हेडिंग डाल लीजे, वचन, क्या डालोगे सिधे-सिधे हेडिंग, वचन, अब देखे वचन होता क्या है, सबसे पहले हम लोग ने ये देखना है इसके डेफिनिशन जहां तक इसकी बात आती है, तो सब्द का रूप होगा, यानि कोई word होगा, उसका एक रूप होगा, उससे आपको ये पता चल जाएगा, की वो एक है या अनेक है याणी वो single है या multiple है याणी वो single याणी एक या multiple अनेक या जिस सब्द के जिस रूप से आपनों को ये पता चल जाता है कि वो एक ही की बात कर रहा है ये बहुत सी चीज़ों की बात कर रहा है वो उसका कैला था वचन वह तो सीधे-सीधे आपनी definition लिखती है सब्द के जिस रूप से एक अथवा अनेक का बोध होता है, ठीक है, सीधे सीधे लिखना, सब्द के जिस रूप से एक अथवा अनेक का बोध होता है, ठीक है, यानि एक अथवा, सब समझा दूँगा, ठीक है, अथवा अनेक का बोध हो, यानि वो की single है या बहुत जादा है वो उसका क्या कहलाता है वचन कहलाता है ठीक है यानि आपको एक के नीचे highlight करना है और अनेक के तो सब्द के जिस रूप से एक अत्वा अनेक का बोध हो वो उसका क्या कहलाता है वचन कहलाता है सिंपल सी बात है ठीक है यानि सब्द के ज पता चला हूँ जिए सिंगल किसी एक लड़के की बात कर रहा है बहुत से आप को यह सिद्धि ऌगा वहाँ आपको करने स辆 जानेखे नंगा लड़कू कि बात कर रहा है यानि इसमें multi boys हैं, यहनि एक से अधिक इसमें क्या हैं, लड़के हैं, तो आप सिधे-सिधे समझ जाएए, लड़का लिखा और लड़के लिख दिया, दोनु में क्या हो गया, difference हो गया, ठीक है, जैसे मैंने एक example लिखा, किताब, तो आपको क्या बोध हुआ, कि एक single किताब के बारे में एक है, या वो अनेक है, वो उसका क्या कहलाता है, वचन कहलाता है, ठीक है, अब जो वचन होते हैं, वचन कितने परकार के होते हैं, दो परकार के होते हैं, ध्यान डखना, अब वचन कितने परकार के होते हैं, दो परकार के होते हैं, इसको ध्यान देना, वचन कितने परका हैं कौन सा इसमें बहु वचन हैं एकवचन और बहु वचन singular plural कहते हैं आप लोग इंगलीस में वही जरिया ठीक है याई एकवचन और बहु वचन तो इसर दो परकार के होते हैं अब एकवचन जिस सब्द के जिस रूप से आपको ये पता चल जाएगा कि वो single है यानि एक ही है अपने आप में एक बचन कहलाएगा जबकि बहु बचन किसको कहेंगे सब्द के जिस रूप से ये पता चल जाएगा कोई एक से जादा है वो अपने आप में क्या हो जाएगे बहु बचन हो जबकि बहुवचन में क्या हो सकता है आपका आपने लिख दिया दुकाने मतलब एक से अधिक दुकान होंगे अगर दुकान कहा होता हो सिंगल होता है ठीक है या आपने लिख दिया सडकें एक से अधिक सडकें तो यानि सीधे सीधे सडकें की बात हो गया आपने क्या लिख एक चीज आपको मैं बता दे रहा हूं कि एक जैसे गणिती संध्या वह मतलब दो टमलोजी आते हैं एक को बोलते हैं अगणिती संध्या ठीक है यानि गणिती मतलब जिसको आप गणना कर सकते हैं जिसको आप लोग काउंट कर सकते हैं और जिसको आप काउंट नहीं कर सकते ह संख्या केते हैं, ठीक हैं, तो दो संख्या के example लिखलो, हो सकता है, कभी-कभी पूच ले, वो वचन से हट के हैं, एक का नाम लिखोगे आप, गननी संघ्या, क्या लिखोगें? गननी संघ्या और एक को लिखोगे, आप, अगननी संघ्या ये क्या होते हैं ठीक है अगणनी संग्या ये क्या चीज होती है अपने आप में ये मैं आपको बताता हूँ जिसको आप सिंपल सी भासा में बता जारा हूँ जिसको आप काउंट कर सकते हैं यानि जिसको आप काउंट कर सकते हैं वो गणनी होगा जिसको आप काउंट नहीं क कर सकते हो या नहीं कर सकते हो बिलकूर कर सकते हो जैसे 10 किताब है 15 किताब है 20 किताब है कुछ इस टाइप का होगा ना तो किताब हो गया जैसे 4 पाई को मैंने लिख दिया आपने गा कि किती 4 पाई है 5 है 4 है 2 है 3 है यानि जिसको आप simple सी बात है कि count कर सकते हैं उनको बोलता ह कर पाएंगे दियाद अखना सिर्फ इनको नापा जा सकते हैं और तॉला जा सकते हैं तो इसको इसमें लिख दो सिर्फ नाप और तॉल यानि आप इसको नाप सकते हो और तॉल सकते हो तॉल सकते हो सिर्फ नाप और तॉल अब बताईए क्या आपको कभी लगता है कि आप पाउस दही मांगते हैं वो अलग चीज है वो तो पैकेट बना के आपके लिए रखे हैं वो अलग चीज है लेकिन उसके अंदर जो दही है पाउस थोड़ना गिनने जब आप दही मांगते हो वो एक पाउच मांगते हो पाउच को काउंट करते हो दही को थोड़ना करते हो अ और इसके अलावे इनको गिन नहीं सकते, जैसे पानी, अब पांच पानी तो कहा नहीं होगा कभी जिन्दगी में, जहां तक मैं समझता हूँ, ठीक है, ये सब क्या होते हैं, अगणनी संग्या के एक्जाम्पल हैं, ये आप लोग ने ध्यान रखना है, ठीक है, अब देखना एक चीज heading डालो, वचन परिवर्तन, यानि एक वचन से बहुवचन कैसे बनाने हैं, ये इसको बोलते हैं, वचन परिवर्तन, हमने heading डालनी है, वचन परिवर्तन, क्या डालोगे, वचन परिवर्तन, यानि इसको कैसे आप लोग चेंज करेंगे, आपने ये देखना है, ठ पहला रोल बता रहा हूं उसी तरीके से जैसे हमने लिंग परिवर्तन करवाय था जो आपका इस्तर लिंग पुलिंग वाले में मैंने प्रत्याई लगवाय थे इसी प्रकार से इसमें भी लिखना आपको पहला क्या लगाओगे ए प्रत्याई जोड कर ठीक है यानि किसी सब् के पीछे अगर ए प्रत्याई लगा दिया तो वो हो सकता है कि वो एक वचन से बहुवचन की और सिप्टों हो जाए और ये बेसिकली कहां होता है ऐसे सब्दों में जिसका एंड आ से हो यानि एक अकारांत सब्दों होता है ये बेसिकली कहां पर लगता है आकारांत सब्द में अकारांत अभी बताता हूँ आपको लिखो आकारांत सब्द में, आ लिखा है मैं ठीक है, आकारांत सब्द में, यानि मैं आपसे ये कहना जा रहा हूँ, कोई सब्द होगा, जिसका end आ से हो रहा होगा, अगर उसके आ के स्थान पे, अगर कभी-कभी A प्रत्याई जोड़ दिया, तो आपका वो क्या हो सकता है, मतलब सीधी-सीधी बात, एक वचन से बहुचन की और सिफ्ट हो सकता है, तो आकारांत सब्द में A प्रत्याई लगा कर लिखो, A प्रत्याई लगा कर, अब आपको कहें, सर, यह क्या बात हुई, लगा कर, ठीक है, देखें, क्या, इसमें मैं क्या समझाना चाब, इसमें सिम्पल सी बात है, जैसे मैंने कोई सब्द लिखा, जिसका end A से हो रहा हुआ, अब आकारांते लिखे ना, इसको highlight करो, तो देखो कैसे यह लिखा हुआने, गधा, आ हो रहा ना, end से, गधा, आ, आ से end हो रहा ना, सिम्पल सी बात है, जैसे भाला, भाला सुना होगा आपने, किसे end हो रहा, आ से, भाला, आ, जैसे मुर्गा, किसे end हो रहा, A से हो रहा तो ये होते हैं आकारांत यानि जिसका end A से हो रहा है लास्ट में उस पे अगर आप A प्रथज जोड़ दोगे ठीक है क्या जोड़ दोगे A जोड़ दोगे तो इस गधा में A जोड़ो तो क्या बन जाएगा गधे ए जुड़ी है इसमें ठीका और मैंने आपको पहले बता चुका हूँ जब आपको यहां पे सिंगल मात्रा दिखेगी इसका मतलब इसमें लास्ट में क्या जुड़ा है ए जुड़ा है यह भाला करो भाले तो इसमें भी क्या जुड़ा होगा ए प्रत्याई जुड़ा होगा और इसमें मुर्गा मुर्गे यह भी क्या जुड़ा है अपने आप में ए प्रत्याई तो यह अपने आपे सिंगुलर से प्रोडल हो गया यानि एक वचन से बहुवचन की और क्या हो गया सिप्ट हो गया पहली चीज़ तो यह याद लिखना दूसरा जो ए प्रत्याई है ए प्रत्याई में और स्वर का लोब होके कभी कभी ए आ जाता है यानि आप क्या इसमें समझाना चाहरा हूँ लेकिन उसका क्या हो जाएगा लोब हो जाएगा और उसकी जएगा नई चीज़ आजाएकि उसको बोलते है अपने आप में ए आ जाना उसके अंदर दूसरा point आपने लिखने है. Second point लिखो आप. Second point के अंदर आपने क्या लिखने है इसमें दिखना? Osvar का लोग होके A आ जाना. यानि आप सीधे-सीधे लिखो. Oslar का लोग होके. यानि कहीं-कहीं सब्सक्राक के पीछे O आया होगा. उसका खतम हो जाएगा, वो हट जाएगा, ओस्वर का लोप होकर, ओस्वर का लोप, लोप माने वो गुम हो गया, ठीक है, होकर, क्या आ जाएगा, इसके पीछे A आ जाएगा, ओस्वर का लोप होकर, इसके पीछे A हो जाना, यह अपने आप में यह भी बहुत अचन मनाता है, तो वो कैसे बनाता है, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, देखो, ऐसे लिख दू, अब देखो, पहला example, एक example दे रहा हूँ, मैंने जिसे नहर लिख दिया, नहर, इसका end किसे हो रहा, ओ से, यानि इसमें ओ आया है, तो इस ओ को हटा के ए कर दो, नहरे, सिंपल से बात, ठीक ह ये बहु वचन हो गया, यह नहरी, औ के इस्तान पे आगया, आपने आप में ए आगया, दूसरा जैसे मैंने बाह लिका, यहनी बाह, बाह का ए, ओ हटाओ, उसके पिछे से हॉ है ना, खली ओ, बाहें, क्या लिख दोगे, बाहें लिख दोगे, ठीक है, यह भी बहु वचन ह इसी प्रकार से जैसे मैंने बोतल लिखा तो बोतल का बोतले हो सकता है बोतल का बोतले यानि इस प्रकार से आपको क्या बनाने है एक वचन से बहुवचन की और बनाने ये भी अपने आप में रूल होता है कुछ ऐसे ही एक प्रकार के और आते हैं तो उसके अंदर third लिखोगे आप तीसरा point लिखने है आपने ठीक है third क्या लिखोगे देखो दो हो गया आपके तीसरा rule list का क्या लगता है और इससे question ऐसे नहीं पूछेगा नहीं उसके पीछे आ की मातरा लगी होगी ठीक है उसमें क्या होता है? जो आ होता है वो खतम हो जाता है यनि आ का लोप हो जाएगा और आ की जगह पे एक नया सबदों जूर जाता है जिसको भोते है ए प्रकार ठीक है तो सीधे सीज लिखो आ के स्थान पर सब्दु में होगा आपको यह ध्यान रखना है एक तो कोई ऐसा सब्द जहां पर आकारांत यह नि ब्रेकेट में लिखो आकारांत जिसका end आ से होता है आकारांत एक यह हो सकता है एक उकारांत जिसका end उ से होगा ठीक है आकारांत उकारांत और इसके इन टाइब के सब्दों में ओ के इस्तान पर क्या जागा ए आ जागा जैसे एक इग्जाम्पल में आपको साला तो साला आ से इंडोरा तो क्या जागा साला एं ठीक है यानि ओ के इस्तान पर अपने आपने सीधे सीधे क्या आ गया साला एं आ गया ठीक है यह जहाद प्लबाइन आती है जैसे दवा लिखा दवाएं हो सकता है दवा लिखा तो इसका भी क्या हो सकता है दवाएं इस पर कास से ठीक है तो इसमें ज्यादर टेंसेन लेने की जर्वत और इंहीं है आप लोगे को आप इतना ध्यान रखना की और के इस्थान पर ये वगेरा भी कभी-कभी हो सकता है और लास्ट जो आता है ये अभी भी बता रहा हूँ ये तरह important नहीं होगा जो मैं पढ़ा रहा हूँ जो अब मैं पढ़ा हूँगा कौन से एक बचन है कौन से बहुत बचन है उसको आप लोग ने ध्यान दखना है I-K-A-R-A-N-T-A-R-A-I-S-E लिखना है अपने फोर्त है इसमें क्या होता है देखो सीम्पल सी बात है जिससे आपने आप रते सुना होगा यानि आपके आ है यह लगा। ठीक है आप रते में आप रते से लिगो आ-प्रते से इसमें क्या होता है मैं बतारा है आपको दो चीज़ा होते हैं, इसके अंदर कभी-कभी ऐसे सब्दा आते हैं, जिसका end E से होता है, यानि बड़ी E जिसको आप लोग बोलते हैं, यानि इकारांत सब्द में, इकारांत सब्द में, यानि जिसका end किसे हो रहा है, आपका E से हो रहा है, ठीक है, इकारांत उसमें A प्रत्याई से E का परिवर्थन E में हो जाएगा, ठीक है? तो इकारांत सब्द में लेखो, A प्रत्याई से E का परिवर्थन कौन सा है? जो ये वाला है, इस E का परिवर्थन किसम हो जाएगा छोटी वाली E में E का परिवर्तन E का परिवर्तन किस में हो जाएगा E में हो जाएगा यानि E में हो जाएगा और एक नया सब्दी इनकी बीच में आ जाता है और वो होता किया है E में और A का मध्धे योब एंजन आ जाता है यानि E का परिवर्तन E में होगा और साथ ही साथ यह होगा आ के मध्य योवियंजन आ जाएगा ठीक है तथा अब इसको example से समझाओंगा तथा आ के मध्य योवियंजन आ जाता है ठीक है अब आपको ये कुछ नहीं पढ़ने है इतना मतल मत लगे रहे ना इसको पढ़ने में आपको सिर्फ इसकी example समझने जै दासी यानि इकारांते कि से इंड हो रहा इसे हो रहा इस सब्द में आ प्रते लगाना है आपको ठीक है क्या लगाना है आपको आ प्रते लगाना यानि दासी प्लस आ क्या लगाया मैंने दासी प्लस आ प्रते लगा जैसी आपने आ प्रते लगाया इनके मध्य योव आ जा इसको आप लोग ध्यान रखना क्या हो जाएगा तो यह अपने आप में क्या हो जाएगा दासियां हो जाएगा तो यह अपने आप में यहा आगया किसके पीछे देखो E का परिवर्तन E मो हो गया यानि ये छोटी E हो गया तथा A के मद्धे जो ये A है इसके मद्धे अपने आपमे क्या गया यो आ गया अगला example है इसी समझो जैसे आपने मछली लिखा simple सा देखो मछली लिखा ये क्या है अपने आपमे E है अब E जैसे मचली है अब इसमें आपने क्या करना है आ परते लगाना है यानि इसमें क्या होगा आ परते लगाएगा तो मचलियां हो जाएगा लेकिन जो E है वो छोटी E हो जाएगी और जो A लिखे आपने उसके पीछे बड़ा वाला यह आ जाएगा ठीक है यह यह मचलिया यह E का छोटी E में कन बढ़ हो गया और जो लास्ट मा आ आ रहा है यानि यह आ गया है और इसके मध्धी के आता है यह आ अजाते देखो यह आ से पहले यह आ गया तो वो ही है मचली का मचली आ हो गया और यह कोई आप से पूछने वाला नहीं है जैसे रिती लिखा आपने ए होगी और वो convert किस्म होगा रिती जो होगे आपने आप में रितिया मगनबट हो गया ठीक है इतना आप लोगो ध्यान दखना है यह वाला के अंदर count होते हैं इसका उस पर कोई प्रचाई लगाई नहीं है यहीं से question आने की संभाव नहीं है जैसे इनका एक वचन वो बहु वचन रूप सेम होता है तो लिखो एक वचन वो बहु वचन सेम एक वचन वो बहु वचन इसमें क्या होता है सेम होता है लिख दो इसमें य प्रेम का कोई बहुवचन रूप नहीं पता सकते हैं इसे ही प्यार लिखो भाई लिखो क्रोध लिखो कुछ भी प्यार भाई क्रोध ठीक है तो question क्या पूछा जा सकते हैं इन में से किस एक वचन या मतल्द बहुवचन सब्द में सुन्य प्रचाई का प्रियोग किया गया ह तो इसी का यानि आप समझ जाना कि इनका वचन रूप कुछ भी नहीं है तो आप simple से कैसे इसको पकड़ोगे exam में जैसे आपको सब्द दिये होंगे और पूछेगा कि इसमें से किसका वचन रूप या मतल्द किसमें zero प्रचाई लगया है तो आप जैसे चार सब्द दिये हैं जो सब्द दिया होंगे या उसका एक वचन बना देना अगर आपको आता होगा हाँ इसका एक वचन ये है singular या आपको पता नहीं एक वचन दिया है सब्द तो उसका बहुचन बना देना जहां आपको जवाब नहीं मिलेगा आपको होगया इसका बहुचन तो कुछ ही पता ही में चल रहा बांकि तीन उप्शनों के पता चल गए तो आप अपने आप में क्या कर दोगे सुन्य प्रत्याई वाला समझ जाओगे ठीक है ये चीज़ आपको ध्यान देनी है और कभी कभी क्या होता है कहीं कहीं एक सब्द लगा होता है जैसे वर्ग लगा होता है किस किसी भी केस में अपने आप में बहुवचन होता है ठीक है तो ऐसी ही क्वेशन यहां से पूछा लाता जो यहां से इंपोर्टेंट क्वेशन यहीं आएगा कुछ सब्द हमेशा बहुवचन लिखो कुछ सब्द हमेशा बहुवचन के रूप में प्रियोग किये जाता है औ आपको समझाता हूँ ठीक है यानि कुछ सब्द हमेशा बहुवचन और पेपर में क्या पुछेगा आप से कि इन में से कौन सा एक बहुवचन है कौन सा एक एक वचन है देखो जैसे मैंने आपको लिंगवारे चेप्टर में समझाया था कि उस सब्द से सुरू करके सेंटें से मना दो आपके खुद समझ मा जाएगा ऐसा ही यहाँ पर भी करना है देखो कैसे पकड़ना है जैसे एक एक इक्जामपल लिखता हूँ मैं आसू ठीक है यह हमेशा बहुवचन होता है याद रखना हो क्वेशन पूछेगा कौन सा एक अपने आप में एक वचन है कौन सा बहुवचन है तो याद रखना आसू जो सब्दो होते हैं वो क्या होते हैं अपने आप में बहुवचन अब देखो sentence बनाओ क्या कहते हो आसू निकल गए तो कैसे यूच कर रहो एक बहुवचन की तरह कर रहो ना अगर आप आसू निकल गए आगर सही मानते हो तब तो एक बचन की तरह परियोगरा लेकिन हिंदी में वाकिक क्या बोला जाता है आसू निकल गए यानि सेंटेंस बनाना है ठीक है तो यह आद रखने आपको आसू इसके अलावा केस केस मतलब बालों के लिए यहां पर यह चरह ठीक है यह भी बहुचन होता है केस बिखर गए केस गिर गए यानि कैसे सेंटेंस के रूप में बोल ले उसको बहुचन ऐसी सेंटेंस बना देने है अपने हाप में अगला लिखो आप समाचार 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 सुन लिये, आप इसको यूछक करते हैं, धर्चन हो गए, यानि वहवचन की तरह आप इसको प्रियोग करें हो, प्रान निकल गए, ये कैसे यूछ कर रहे हैं आप इसको बहुचन की तरह करें, प्राण निकल गया तो नहीं कहते हो प्राण निकल गये कहते हो ऐसी हस्ताक्षर कर लिए अब ये मसोचना हस्ताक्षर याद सिंगली होगा ये तो एक वचन होगा ध्यान रखना हस्ताक्षर कर लिए ऐसी ही बोला जाता हस्ताक्षर कर लिया नहीं वो लोगे ठीक है बाल गिर गए यानि ये भी अपने आप में किस रूप में बहुवचन के रूप में इसका प्रियोग किया जाता है इसी के साथ अपने आप में लोग आ गए लोग लोग भी बहुवचन होता है ठीक है लोग आ गए प्रजा जाग गई ये सब के सब क्या होता है अपने आप बहुवचन के रूप में प्रियोग किया जाता है और एक ऐसी लिखलो होस उड़ गई बस आपको उस सब्द से एक sentence बना देना लेकिन उस सब्द से जब sentence बनाओगे उसको individual लखना ऐसे मत रखना कि यार वो किसी अपने में प्रियोग करके मेरे होस निकल गए ऐसा मत बना देना अपने साथ मत जोड़ना उस sentence को individual अलग से एक sentence बना देना छोटा सा आपको समाझ आ जाएगा कि वो हमेशा बहु वचन है एक वचन ऐसे ही लिखो कुछ सब्द हमेशा एक वचन होते हैं कि वह सब्द हमेशा एक वचन होते हैं तो इसमें जैसे क्रोध आ गया अब वहाँ कन्फिऊन मत करना जो अभी मैंने बताया था आपको सुन्यप रहते ही वह परते लगा है या नहीं लगा था उसके लिए एक वचन भी हो सकते हैं या स्यमा कर दिये तो नहीं बोलते हो, स्यमा कर दिया सेंटेंस पता जल्ल है, एक बचन है इसका मलब प्रेम हो गया ये छाया आ गई छाया बस्तलब वो छाया से है संबद लड़की का नाम मत संबद देना चाया आ गई ठीक इसके अलावा अपने आप में जल गिर गया ठीक है या जल गिर गए गए तो जल ठीक है पानी पी लिया पानी पी लिये तो नहीं कहोगे जनता को वहां बहु बचन मत करिया आना वहां बेहोस मत होगे आना जनता में जनता आ गई बोलते हैं जनता आ गई न को बहुँ बचन मत करना ठीक है दूद हो गया वर्षा हो गया इसके अलावा हवा हवा आ गई ठीक है आग जल गई यह इस प्रकार से तो बोलते हैं आम लोग तो यह सब के सब क्या है अपने आप में एक वचन के रूप में प्रियोग होने वाले सब्दें इसको ध्यान रखन आप लोग ठीक है यही पेपर में पूछा जाता है और जो ऐसा सब्द होगा जो समझ नहीं आ रहा होगा तो आप लोग तुरंत उसका अपने आपने इंडिविज्वल एक क्या बना लोगे सेंटेंस से बोल लोगे और लास्ट चीज इसमें वचन में यादना सम्मान वो आ पूरूस आपके सलेवस में एक और चीज दे रहे है उसने पूरूस ठीक है पूरूस है और लास्ट टॉपिक है आज कहें मतला हिंदी का अभी पूरूस डाल लीजे आप ठीक इसको भी हम लोग समझ जाते हैं कि यह होता क्या है देखिए पूरूस क्या होता है अपने आप में देखना है ठीक है पूरूस अब इसके अंदर जो दो तीन चीज़े में आपको समझाता हूँ वो देखना आपने पूरूस में हमेशा याद रहना बातूं की आउश्यक्ता होती है यानि बोल चाल में हमेशा तीन बातूं की आउश्यक्ता होती है पहली चीज़ क्या है वक्ता यानि वक्ता मतलब क्या होता बोलने वाला ठीक है इसको याद रहतो बोल चाल में तीन चीज़ें ध्यान रखने होती है तीन चीज श्रोता मतलब जो सुनने वाला होता है यानि पहला वक्ता होना चाहिए और दूसरा क्या होना चाहिए श्रोता यानि श्रोता मतलब जो सुनने वाला और तीसरा क्या होना चाहिए जिसके बारे में कोई न कोई बात कही गई है यानि जिसके बारे में कुछ न कुछ कहा जाए तो वो होता है third person यानि जिसके बारे में कुछ कहा जाए ये तीन चीजों का होना मतलब किसी भी बोलचाल में प्रियोग होता है तो अब देखिए वक्ता मतलब जो बोलने वाला है उसी को अपने आप में क्या कहते हैं उत्तम पुरुस या उत्तम पुरुस इसको बोला जाता है उत्तम पुरुस यानि अब वक्ता मतलब बोलने वाला है तो बोलने वाला कौन हो सकता है जो start करता है यानि अभी मैं हूँ य एक्जाम्पल क्या क्या हो सकते हैं, वो ध्यान रखना है, जैसे मैं, ठीक है, मैं, मेरा, जो फस्ट साइट से है, मुझे, मुझको, हमें, ठीक है, ये सब के सब क्या होगे अपने आप में, उत्तम पुरूज, हमको, हमारा, इस टाइप की जो सब्द होंगे, सब के सब क्या हो अपने आप में उत्तम पुरूस के एक्जाम्पल होगा, ठीक है, तो ETC कर दो इसको, यह होगा आप में उत्तम पुरूस, यानि जो वक्ता होता है, जो बोलने वाला होता है, फस्च साइड, जिससे बात चल ली होगी, जो उसके सामने होगा, उसको बोलते हैं स्रोता, यानि ETC को बोलते हैं अपने आप में मध्यम पुरूस, इसको क्या बोलते हैं, मध्यम पुरूस, इसको क्या बोलते हैं अपने आप में, मध्यम पुरूस बोलते हैं, अब मध्यम पुरूस के अंदर के आएगा, जो सुनने वाला है, सामने है, तो इसके अंदर के एक्जाम्पल, तु, तुम, आप, तुमहारा सब के सब तेक है जैसे तु, तुम, तुमहारा, आप, एससब जो आपके सामने है यानि जो बीच में है जिसको सुनने वाला है सुरोता उसको बोला जाता है अपने आप में मध्यम पोरुष टोकि है एक बाद इंग्जामपल लिख दो तुमहे तेरा तो इसमां आप सब्दु को आप लोग ने ध्यान रखना है तेका आप तो ये मध्यमपुरूस होता है यानि मध्यमपुरूस कौन होता है जो सुनने वाला होता है एक तीसरी चीज होती है जिसके बारे में कुछ कहा जाए यानि इसी को बोला जाता है अन्यप्रूस ठीक है यानि इसको क्या बोला जाता है जिसके बारे में कुछ कहा जाए इसको बोला जाता है अन्यप्रूस ये भी आपके सलेबस में दिया है तो पूछे का कौन सा अन्यप उसको ठीक है ये सब के सब के आएगा आपका भी आएगा एचा आपका की निचे हाइळाइट कर दो आपका अन्यपूरुष में आता है ठीक है कहीं पूछ नदे आपका कौन couch ऐन्यपूरुष हाँ आपका आप सी टैब से देखे आपका याए WE इसने सब इसके के अंदर आएंगे एक और लिख दो वे और इसने इस टैप के जो सब्दे तो सिंपल सी बात है आपको वक्ता यानि फर्स्ट साइड जो बोलने आला उसको उत्तम पुरूष बोलते हैं जिसके बारे में कुछ बोला जाता है मध्यम पुरूष जिसके बामदब जो सुनता है और जिसके बारे में कुछ कहा जाता है उसको बोलते हैं अपने आप में थर्ड अन्य पुरूष ठीक है इसको बोला जाता है अन्य पुरूष ये तीन प्रकार के हिंदी में पुरूष उ कि थेंक यू